पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमा जेष्ठा नक्षत्र में रात्री नौ बज कर 45 मिनट तक चलते रहेंगे तद पस्चात मूल नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जेष्ठा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी बुद्ध देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, प्रतिभाशाली, धार्मिक भावना वाले, प्रतिष्ठित, हर कारे करने के प्रतिवतत पर, अध्येन सील, तर्क शास्त्री और वैग्यानिक अहुरूचियों वाले होते हैं ऐसे जातक असपस्टवादी, तेज दिमाग वाले, मगर सिग्र क्रोधित होने वाले, स्वाभिमानी, पशुपालन में रूची रखने वाले, मित्रों के सहयोगी और उच्च भिलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा मंगल और बुद्ध की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंदर्मा आज भी पूरे दिन रात्री 9 बचकर 45 मिनट तक ब्रिश्चिक राशी में ही चलते रहेंगे तद पस्चात धनू राशी में प्रवेश्च कर जाएंगे मेश राशी के जात्कों के लिए स्वास संबंधी मामलों के साथ साथ मानसिक उत्साह में भी उतार चड़ाव और मन में नकारात्मक विचारों का उठना सभाविक है चंदर्मा बुद्ध के नक्षतर में चल रहे हैं बौधिक छमता का इस्तेमाल लावदायक रहेगा कारेच्षेतर में विस्तार होगा और रुकी हुई योजनाएं पूरी होंगी नई कारियोजनाओं का प्रस्ताव और उसके विकास के प्रति उत्साह और रचनात्मक शक्रिकता बनी रहेगी सम्वंदित मामलों में यात्रा का योग भी बनता है आर्टिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा और साजे दारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा मगर वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश रासे के राशिस्वामी नीच के होकर पांचवे घर में बैठे हैं मगर चंद्रमा बुद्ध के नक्षत्र में हैं इसलिए साहयोगात्मक रवया कायम रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे और स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए हाला कि ग्रिहोपयोगी वस्तुओं में निवेश का योग बनता है नई कारी योजिनाओं में और बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे और साजेदारी के सफल रहेगे आठिक लाग मन मुताबिक मिलता जाएगा और आपकी योजिनाएं पूरी होंगी निजी निवेश लावदायक रहेगा विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है राजकी ये मामलों में सहयोग बना रहेगा और वयवाहिक मामले फलिभूत होंगे मिथुन रासे के जात्कों के लिए स्वास संबंदी जटिलताओं पर ध्यान दखना चाहिए चंद्रमा आपकी रासी से छठ में चल रहे हैं और आपके रासी स्वामी बुध राहू के साथ दूसरे भाव में चल रहे हैं यदि कोई समस्या पहले से चली आ रहे है तो उचित चिकित सकी ये परामर्स लेना आवर्शक होगा और आज का दिन आसंकाओं से भरा रहेगा हाला कि कारेच्षेद की निरंतरता बनी रहेगी साजेदारी के प्रस्ताव लाफदायक रहेंगे और नई कारी वजनाओं के विष्टार का मोका मिलेगा सरकारी कामकाज से हिलाब संभव है पारिवारिक माहौल संतोस प्रद रहेगा और विद्यार्थियों के लिए सफलता संभावित है प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं करक राशिके राशिस्वामी चंद्रमा नीच के होकर पांचमे घर में चल रहे है मनोबल में कमी और नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संभव है हलाकि कारे च्छेदर में सफलता मिलेगी और सकारात्मक पेरना जारी रहेगी अधुरी योजनाएं पूरी होंगी और सरकारी कामकाज में सहयोग मिलेगा नई कारी योजनाओं के प्रस्ताओं आएंगे और आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा साजेदारी में लाव संभव है कारे च्छेदर के बिस्तार करने में आपका में योगदान महत्पूर्ण होगा सासन सप्ताब अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा संतान संबंदी बाधाओं में कमी आएगी बिद्यात्यों के लिए अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयास पूरे होंगे और स्वास संबंदी साउधानियां अपेक्षित हैं सिंगर आसी के जात्कों के कारे च्छित में बिस्तार होगा और अच्छे कामों में खर्च की स्थिती बनी रहेगी प्रियास सार्थक होंगे और आत्मिश्वास में बिब्धी होगी नई कारी और जिनाओं के प्रस्ताव लाबदायक रहेंगे सासन सवता वो अधिकारीों का सहयोग बना रहेगा और रुके हुए सरकारी काम का आज संपन्न होंगे आर्थिक लाव सामाने रहेगा मगर पेट संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए पारिवारिक गायत की पूर्ती होगी और वैवाहिक मामलों केलगी आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में शफलता मिलेगी और प्रयास अर्थक होँगे साथ है किसी समारोव में सम्मानित किये जाएंगे कन्या राज के जयतों को स्वास्त संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए बुद्ध का राहू के साथ होना स्वास्त और मानसिक भ्रम के साथ साथ व्यावसाई गतविधियों में रुकावट वा अडचन का संकेत भी देता है धैनिक जीवन की क्रियासिलता में थोड़ा उतार चढ़ाव संभावित है फिर भी आज का दिन आपके प्रयासों को सफल बनाने में सहयोग करेगा और कारेच्षित की निरंतरता बनी रहेगी आठिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा मित्रवा संबंधियों से सही दिशा निर्देश जारी रहेगा कुछ रुकते हुए काम साम तक पूरे होंगे और आत्मिश्वास में विध्धी होगी विध्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यन अध्यापन में प्रयास जारी रखें तुला राश के राशिस्वामी सुक्र नीच के होकर बारहमे घर में बैठे हैं साथ ही चंद्रमा भी आज नीच के हैं सेहत और आंतरी कुर्जा के छेतर में सहयोग मिलेगा मगर ब्यावसाईक योजनाओं के प्रती मन में उतार चड़ाव जारी रहेगा इस दवरान कारे छेतर में लिए गए कुछ निरने को सुधारने की आवसेक्ता पड़ सकती है और किसी काम में देरी की संभावना भी बनती है नकारात्मक विचारों से दूर रहें आर्थिक लावाफ के मेहनत के अनुसार मिलता रहेगा अध्यन अध्यापन के लिए समय अनकूल है रुके हुए या विवादित मामलों में सावधानी अपेक्षित है और वैवाहिक मामले सफल रहेंगे ब्रिश्चिक राशिके जात्मों को मानसिक स्थिरता और संयम की आवस्चता है वाडी में तीखापन और कारी वजनाव में जल्दबाजी और व्यगरता संभावित है किसी भावनात्मक पहलू की बारंबारता दिमाग में बनी रहेगी जिससे निरने लेने में उतार चड़ाव संभाव है सरकारी कामकाज पूरे होंगे नेजी संबंधों और पारिवारिक सलाह की तेरना लेते हुए कारी वजनाव को संपन करें सफल रहेंगे वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक वक्ष सामान रहेगा विद्यार्थी अध्यन अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं धनुराशी वाले जात्कों को अत्यधिक उर्जा महसूस होगी आपका उर्जा अस्तर सबसे अधिक बढ़ा हुआ होगा हलाकि वाड़ी में प्रखरता और तेजस्रीता परिलक्षित होगी और अनावसे कुर्टेजना का दौर आता रहेगा अपने आपको धैर और संयम के साथ नियंतित करना चाहिए हलाकि कारेच्षेत में आ रहे ही रुकावतों में कमी आएगी और आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा सिछा प्रत्योगिता के लिए समय अनुकूल है अध्यान अध्यापन में लाव मिलेगा वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी और यात्रा का योग बनता है साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी वाले जात्कों को कारेच्षेत में सफलता और आर्थिक लाव में सहायता मिलती रहेगी बुद्ध राहू के साथ सात्में और सूर्य के आठमे भाव में होने से क्रिया सिलता और आत्मिश्वास में कमी वास्वास संबंधी संवेदन सिलता बनी रहेगी नीजी मामलों में जटिलताएं संभावित हैं अनावस्यक खर्च का योग भी बनता है हाला कि अपनी योजनाव को कुशलता से मियंतित करते रहेंगे परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए आत्मसंयम आवस्यक होगा आठिक पक्ष सामान रहेगा अध्यन अध्यापन में सफलता मिलेगी पारिवारिक सुक सवहर्द में और नीजी संबंधों में ताल मेल बनाए रखना चाहिए कुम्भराशिके जातकों के लिए कारेच्षेत की सक्रियता आत्मिश्वास में कमी और रचनात्मक प्रयासों में बाधाओं का संकेत मिलता है हाला कि ब्यावसाइक प्रात्मिक्ताओं के आधार पर काम करने का प्रयास करें आपकी अस्पस्ट सोच और बुद्धिक उसल का इस्तेमाल लावदायक महावल पैदा करेगा आठिक लाव सामाने रहेगा विबादित योजनाओं में समझावता करना लावदायक रहेगा साजेदारी सफल रहेगी सासन सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा धार्मिक भावना बलवती होगी सामाजेक ब्यस्तता बढ़ी रहेगी और पारिवारिक सुक सवार में बृद्धी होगी मीन राशी के जातकों के लिए आठिक लाव की स्थिती मन मुताविक बनी रहेगी रुके हुए काम संपन्ध होंगे धैर्य और सायम से काम लेते हुए कारिच्षित्र में लगे रहें सफल रहेंगे नई कार योजनाव में सफल सुर्वात संभव है निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक सहयोग और प्रेरणा जारी रहेगी और साजेदारी के काम लावदायक रहेंगे मगर कुछ कामों में नकारात्मक भावना भी पैदा हो सकती है जिससे आपकी दक्षता प्रभावित होगी हाला कि वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यन अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है हाला कि स्वास संबंधी मामलों में आवस्षक सावधानी बनाए रखे आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए